संसत का मांचुन सत्र शुरू हो चुक है और पहले ही दिन सोमवार को लोकसभा की करवाई शुरू होते ही विपक्ष ने नीट के मुद्दे पर जम कर हंगामा किया सिक्षा मंत्री धर्मेंदर प्रधान और प्रतिपक्ष राहुल गांधी के बिच नीट के पेपर लिग को लेकर तिखी बहस हुई नेता प्रतीपक्ष राहुल गांधी ने सरकार पर निशाना साथते हुए कहा कि देश में परिक्षा प्रणाली पुरी तरह वीफल हो चुकी है। देश की एक्जाम सिस्टम युवाओ के साथ धोका कर रही है और इस तंत्र से छात्रों का भरोसा उठ चुका है। मौजूदा परिक्षा तंत्र सफलता पुर्वक परिक्षा कराने में हर बार नाकाम साबित हो चुका है। शिक्षा मंतरी खुद को छोड़ कर सभी पर दोशारोपन कर रहे हैं। अपनी नहीं दूसरों की गलतिया गिना रहे हैं। करोडों लोग सोचते हैं कि अगर आप अमीर है, आपके पास पैसा है, ताकत है तो परिक्षा प्रणाली को खरीदा जा सकते हैं। और यह विश्वा सत्ता पक्ष के लोग भी करते हैं। विपक्ष ने इस मामले में सिक्षा मंतरी धर्मेंदर प्रधान का इस्तिफा मांगा। वहीं विपक्ष के आरोपों को खारिच करते हुए सरकार ने कहा कि पिछले साथ सालों में पेपर लिका कोई सबुत नहीं मिले। और इस तरह चिलाने से कोई जूट सच में नहीं बदल जाएगा। तोड़ रहे हैं आप चदन में विरोध कर सकते हैं लेकिन ऐसी तखतिय स्विकार नहीं कि जाएंगे और कारियवाही हो सकती है। इस प्रदेश की सभी बड़ी खबरों से जुड़े रहने के लिए हमारी यूट्यूब चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूले। साथ ही लेटिस खबरों के लिए बेल आइकन को प्रेसे।